हेलो फ्रेंज्स स्वाख़ाः आप सबका हमारे यूट्यूब चनल 4U only में फ्रेंज्स आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने वाट्चेप नमबर को के से चेंज कर सकते हैं उस पे आप के से निया नमबर एट कर सकते हैं इसके बारों में बात करेंगे और वो भी without closing any data और chart history WhatsApp नमबर चेंज करने के बारे में सुनकर आप यह सोच रहे होंगे कि इसमें कुन सी बरिबत है WhatsApp नमबर को चेंज करने की क्या ज़रूरत है अगर करना है यह तो हम आपने निये नमबर से एक WhatsApp अकाउंट निया बना लेंगे तो मेरा जवाब है जिया फ्रेंज आपने यह नमबर से एक निया WhatsApp अकाउंट बना सकते हैं लेकिन आपके पुराने नमबर पर जितने भी chart history होंगे या फिर important data वेगरा होंगे जैसे कि photo videos हो गया उसे आप उस नमबर पर के से देखेंगे मतलब आपने पुराने WhatsApp नमबर से जितने भी charting किये है और data वेगरा send या फिर रिसिप किये है जैसे कि photo हो गया वीडियोज हो गया उसे आप इस new नमबर पर के से देखेंगे मतलब नया WhatsApp अकाउंट पर के से देखेंगे क्योंकि यह तो आपका fresh account open होगा ना तो यहाँ पर आपके पुराने नमबर पर जितने भी charting वेगरा होंगे वो यहाँ पर दिखाई नहीं देगा क्योंकि यह अलग नमबर है और यह एक fresh account होगा आपका लेकिन इस वीडियो में आप लोग को जो तरीका दिखाऊंगा यह तरीका फोलो करके आप अपने पुराने WhatsApp नमबर को अपने एक नया WhatsApp नमबर पर ट्रांसपर कर पाएंगे और आपने पुराने नमबर पर जितने भी चैटिंग वेगरा किये होंगे ना WhatsApp आपके नया नमबर पर वेशा का वेशा दिखाई देगा मतलब खाली आपका फोन नमबर चेंज होगा बाकी आपका जो चाटिंग हिस्ट्री होगा वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा इस पर तो चलिए बिना देरीकिये बरते हैं वीडियो की तरफ तो आप अपने मोबल पर WhatsApp उपेन करेंगे उपेन करने के बाद यहाँ उपर राइट करोनार पर आपको त्री डॉट्स दिखाई देगा इसके बाद यहाँ सबसे नीचे जो शेटिंग्स का उप्शन है इसके बाद यहाँ आप एकांट पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहा तो इसे पर सकते हैं यहां से आप next करेंगे इसके बाद यहां लिखा enter your old phone number with country code तो country code यहां पहले से ही selected रहेगा यहां आप अपना old phone number मतलब अभी आप जिस नमबर से whatsapp कर रहे हैं ना वही नमबर यहां टाइप करेंगे और इसके बाद लिखा है enter your new phone number with country code और यहां आप उस phone number को टाइप करेंगे जिसमें आप अपने पुराने whatsapp account को ट्रैंसपर करेंगे मतलब यहां आप नैप फॉन नमबर टैप करेंगे आप जिस नमबर पर पुराने account को ट्रैंसपर करना चाते है वो नमबर तो यहां में phone number । t landfill कर देता हूँ phone number पर एंटर करने के बाद यहाँ आप नीचे next पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ लिखा है notify context तो यहाँ से आप इसे enable कर सकते है एनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर तीन options दिखाई देगा तो यहाँ पहले लिखा है all context तो यहाँ जो आप अपने पुराने WhatsApp नंबर को ए all settings पर टीक करेंगे तो इसका notification आपके phone पर जितने भी नंबर सेप किया होगा उन सभी के पास यह notification चला जाएगा और उनको पता लग जाएगा कि आपने अपना पुराना नंबर को एक नए नंबर पर ट्रांसपर कर लिया है और इसके बाद सेगेंड पर है context आई है चार्ट इसका मतलब यह है कि आप अपने WhatsApp पर जितने भी लोगों के साथ चाटिंग विगरा किये होंगे पहले उन्हीं के पास यह notification चला जाएगा कि आप यहाँ पर अपना नंबर जो है चेंज कर रहे है मतलब ट्रांसपर कर रहे है एक निया नंबर पर इसके बाद है custom तो यहाँ आप custom पर क्लिक करेंगे तो आपके phone पर जितने भी नंबर सेब करके रखा होगा उन सभी का list यहाँ पर निकल कर आ जाएगा यहाँ से आप manually किस किस को यह notification देना चाहते है मतलब send करना चाहते है यहाँ से आप उन सभी को select कर सकते है और यहाँ right पर क्लिक करेंगे तो आप all contacts को select कर सकते है इससे आपके phone पर जितने भी नंबर सेब करके रखा होगा उन सभी के पास यह notification चला जाएगा और उन लोगों को पता चल जाएगा कि आप अपने पुराने WhatsApp नंबर को एक निया WhatsApp नंबर पर ट्रांसपर कर लिया है और आपको एक एक करके बाताना नहीं परगा कि अपने अपना WhatsApp नंबर चेंज कर लिया है तो यहाँ आप नीचे जान पर क्लिक करेंगे इसके बाद कुछ ऐसा पेज आपके वहाँ भी सो कर सकता है तो यहाँ आप नीचे verify another way पर क्लिक करेंगे इसके बाद लिखाए verify your phone नंबर another way और यहाँ दो आप्शन सो कर र receive होगा उस पर code होगा उसको यहाँ एंटर करना होगा और call me पर क्लिक करेंगे तो आपके पुराने WhatsApp नंबर पर WhatsApp के दुरू एक call किया जाएगा और call के दुरू आपको OTP बोला जाएगा उस OTP को आप वहाँ एंटर करेंगे तो मैं यहाँ पर send SMS पर क्लिक करता हूँ इसके आपके नया नंबर पर एक OTP send किया जाएगा उस OTP को आप यहाँ टाइप करेंगे या फिर यहाँ से automatically fetch भी किया जा सकता है जैसे मेरे यहाँ पर automatically fetch किया गया है तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ मेरा तो पुराना नंबर था वो एक नया WhatsApp नंबर पर ट्रांसपर हो गय है यहाँ से हम इसे okay करेंगे तो इसे ही आपके वहाँ भी आपका पुराना नंबर change हो के नया नंबर add हो जाएगा और यहाँ आप देख सकते हैं मैंने पुराने नंबर से जितने भी चाटिंग वेगरा किये है वह सब यहाँ पर लिस्ट हो रहा है मतलब दिखाई दे रहा है मतलब कुछ भी यहाँ पे डिलेट नहीं हुआ है सब यहाँ पर वेशा दिखाई दे रहा है तो इसे करके फ्रेंग्स अब भी अपने पुराने वाट्सेप नंबर को एक नया वाट्सेप नंबर पर चांसपर कर सकते हैं वह भी विदाउट लूजिंग एनी चाठ सब्सक्राइब करें मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और किसी नहीं टोपी के साथ फिर मिलूंगा थेंक्यू